नमस्कार, मेरा नाम है deepak shukla और हमारे चैनल biology world में आपका स्वागत है। नेक्स्ट टॉपिक है आज का हमारा physical and chemical events of fertilization. तो चलिए देखते हैं। आ, हमने आपको पिछले वीडियो में समझाया था कि किस तरीके से ओवम यानी कि सेकेंडरी oocyte ovary से निकलकर fertilization की साइट तक आती है, जिसे हम एम्पुला इस्थमस जंक्शन बोलते हैं, fertilization साइट। उस साइट तक सेकेंडरी oocyte कैसे आती है और स्पर्म एंट्री के बाद किस तरीके से मूव करते हुए एम्पुला इस्थमस जंक्शन की साइड तक आते हैं। इसके बाद कुछ जो इवेंट्स होते हैं जिन्हें हम कुछ फिजिकल चेंजेस, कुछ फिजिकल एक्टिविटीज़ होती हैं और कुछ केमिकल एक्टिविटीज़ होती हैं, उनको हम फिजिकल और chemical events of fertilization बोलते हैं। तो चलिए हम देखते हैं, सबसे पहले टॉपिक पे आते हैं जिसे हम बोलते हैं acrosomal reactions. First acrosomal reactions, चलिए देखने की कोशिश करते हैं। एक्रोसोमल रिएक्शंस, सबसे पहले समझना ये जरूरी है कि जब हमने स्पर्म के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा था तो स्पर्म में हेड था और नेक था, नेक के बाद मिडिल पीस और मिडिल पीस के बाद फिर क्या प्रेजेंट था, टेल की प्रेजेंस थी। तो ये था आपका हेड, नेक, मिडिल पीस, ये टेल था। इस जो हेड था, हेड का अगला रीजन, इसको हम एक्रोसोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक्रोसोम। और इस एक्रोसोम में, ये एक्रोसोम किसका बना होता है? आपको पता है ये एक्रोसोम गोल्गी बॉडी का बना होता है, यानी कि इसमें बहुत सारे डिफरेंट टाइप के एंजाइम्स रहते हैं। क्लियर है ना? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है एक्रोसोम के रिएक्शन को समझने से पहले ये बात समझना कि जो एक्रोसोम है इसके पास क्या है, बहुत सारे एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं। क्लियर है? और उससे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि हमने जब ओवम बताया था उसमें बताया था जैसे ओवम की ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, इसके अंदर ओवम का अपना न्यूक्लियस है, इसके बाहर एक और लेयर होती है जिसे हम जोना पेल्यूसिडा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जोना पेल्यूसिडा। और इसके ऊपर कुछ सेल्स प्रेजेंट रहती हैं जिन्हें हम जिस जो पूरा एक रीजन बाहर डेवलप करती हैं जिसको हम कोरोना रेडियाटा बोलते हैं। और इस कोरोना रेडियाटा को की जो सेल्स होती हैं आपस में एक सब्सटेंस के थ्रू, ग्लू लाइक सब्सटेंस के थ्रू चिपकी रहती हैं जिसे हम hyaluronidase बोलते हैं। यानी कि हमारे लिए तीन चैलेंजेस हैं कहीं ना कहीं। आ, सबसे पहले तो एक ये लेयर जिसे हमने क्या बोला, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सेकेंड लेयर जो प्रेजेंट है जिसे हमने बोला जोना पेल्यूसिडा, और थर्ड लेयर बाहर की तरफ जो सेल से बनी हुई है फॉलिकुलर सेल से, जिसे हम कोरोना रेडियाटा बोलते हैं। तो सबसे पहले जब स्पर्म बाहर से आएगा तो स्पर्म को सबसे पहले तो इस कोरोना रेडियाटा को पंक्चर करना है, ब्रेक करना है। उसके बाद ये जो सेकेंड लेयर है जोना पेल्यूसिडा, इसको ब्रेक करना है और उसके बाद प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू फ्यूज होना है। क्लियर है? तो ये जो एक्टिविटी होती है स्पर्म के एक्रोसोम की वजह से, स्पर्म के एक्रोसोम में ऐसी चीज़ें होती हैं जिनकी वजह से कोरोना रेडियाटा भी ब्रेक होती है, जोना पेलुसिडा भी ब्रेक होता है, और ये इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन इस ओवम की प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ बाद में फ्यूज कर जाती है। चलिए हम इन चीज़ों को थोड़ा अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। Acrosomal reaction में सबसे इंपॉर्टेंट फिजिकल कांटेक्ट में आने के बाद क्या होता है, एक्रोसोम से जो एंजाइम्स रिलीज होते हैं उनको हम sperm lysins बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Sperm lysins. क्लियर है? तो एक्रोसोम से निकलने वाले सारे एंजाइम्स sperm lysins होते हैं। इन sperm lysins की हेल्प से ही ये सारी लेयर्स ब्रेक होनी है। तो जो सबसे पहला एंजाइम होता है जिसे हम बोलते हैं hyaluronidase. ये hyaluronidase क्या होता है? एल्यूरॉन मीन्स होता है प्रोटीन, एल्यूरॉन मीन्स प्रोटीन, यानी कि कुछ प्रोटीनियस सब्सटेंस होता है जो इस कोरोना रेडियाटा की सेल्स को आपस में जोड़े रखता है। तो सबसे पहले ये जो हाई, hyaluronidase है वो इस हाई एल्यूरोनिक एसिड को, हाई एल्यूरोनिक एसिड जो इन कोरोना रेडियाटा की सेल्स को जोड़े रखने के लिए एक सीमेंटिंग सब्सटेंस के रूप में वर्क करता है, उसको ब्रेक करता है। क्लियर है? दूसरी चीज क्या आती है, सेकेंड पॉइंट आता है कोरोना पेनिट्रेटिंग एंजाइम। मतलब कि स्पर्म लाइसिन में कुछ ऐसे एंजाइम्स होते हैं जो कोरोना की फॉलिकुलर सेल्स को ब्रेक करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तीसरे जो आते हैं उन्हें हम बोलते हैं जोना लाइसिन्स। क्या बोलते हैं? जोना लाइसिन्स, या फिर इन जोना लाइसिन्स को हम एक और नाम देते हैं, इसे हम एक्रोसिन भी बोल देते हैं। ठीक है ना, यानी कि जो जोना पेलुसिडा को पेनिट्रेट करेगा। हम इस फिगर को यहां पर ऐसे इमेजिन कर सकते हैं कि सपोज डिग्रेड, सब कुछ डिग्रेड करके स्पर्म यहां तक आ गया है, क्लियर है ना? ये सिचुएशन बन रही है लगभग लगभग। क्लियर है ना? अब देखिए इसके बाद तो एक hyaluronidase हो गया, कोरोना पेनिट्रेटिंग एंजाइम हो गया, जोना लाइसिन या फिर एक्रोसिन हो गया। कुछ पॉइंट और थोड़े यहाँ पे समझना जरूरी है कि आ, इस fertilization के प्रोसेस में कैल्शियम आयंस की एबंडेंट अमाउंट्स में अमाउंट में प्रेजेंस बहुत ज़रूरी होती है। अगर कैल्शियम का अमाउंट कम रहता है तो fertilization का प्रोसेस सक्सेसफुली मतलब हो ही नहीं पाता है। तो कैल्शियम आयन की प्रेजेंस बहुत ज़रूरी होती है। Acrosomal reaction के बाद हमारा सेकेंड पॉइंट आता है कॉर्टिकल रिएक्शन। क्या आता है? Cortical reaction. अब देखो ध्यान से समझने वाली ये चीज है कि ये कॉर्टिकल रिएक्शन क्या होता है। समझिए एक, एक पॉइंट को कि ओवम की ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, समझिएगा। उसके बाहर जोना पेलुसिडा थी, ये थी जोना पेलुसिडा, और उसके बाहर क्या थी? उसके बाहर था कोरोना रेडियाटा। हमें फोकस मेनली इन दो पॉइंट्स पे करना है। तो ये है जोना पेल्यूसिडा, इसके नीचे ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। समझने वाली चीज यहां पर यह है कि जैसे ही स्पर्म जोना पेलुसिडा को ब्रेक करता है और ब्रेक करने के बाद ये जो स्पर्म है, ये स्पर्म की प्लाज्मा मेम्ब्रेन, देखो स्पर्म का एक्रोसोम लगभग लगभग कंज्यूम हो गया है और स्पर्म की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन इस ओवम की प्लाज्मा मेम्ब्रेन के टच में आ जाती है और दोनों के फ्यूज होने पर ये जो कंटेंट है इसके अंदर, इसका जो न्यूक्लियस है जिसमें पूरा का पूरा क्रोमोसोमल मटेरियल है, ये इसके अंदर एंट्री कर जा, करता है। मतलब हेड पूरा हेड इसके अंदर आ जाता है, बाद बाकी मिडिल पीस जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया था और स्पर्म का टेल रीजन ये बाहर छूट जाता है। क्लियर है? अब देखिए एक चीज समझने की और कोशिश करिए अगले पॉइंट में कि इसके अंदर क्या आ गया। एक तो इसका अपना न्यूक्लियस, दूसरा मेल गैमेट का जो न्यूक्लियस था वो भी इसके अंदर आ गया। अब सिचुएशन ये होती है कि जैसे ही स्पर्म अंदर आता है, अब एक और चैलेंज है यहां पर कि एक स्पर्म तो आ गया, क्या और स्पर्म आ गया तो आप क्या करेंगे? मींस एक एन क्रोमोसोम नंबर इस आ, का है, एन क्रोमोसोम इसका है, एक ये मेल गैमेट का है, ये फीमेल गैमेट का एन क्रोमोसोम है, एक और स्पर्म आ गया तो क्या करेंगे, तो, तो और क्रोमोसोम नंबर बढ़ जाएगा। तो उस सिचुएशन को अगर एक से ज़्यादा इंटर करते हैं इसके अंदर स्पर्म, तो उसको हम पॉलीस्पर्मी बोलते हैं। पॉलीस्पर्मी को प्रिवेंट करना होता है। जैसे ही स्पर्म जिस इवेंट पर इसके अंदर एंट्री करता है तो क्या होता है, इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के जस्ट नीचे कुछ छोटे-छोटे ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। ग्रेन्यूल्स मीन्स दानेदार कुछ छोटे-छोटे स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं, और जो छोटे-छोटे स्ट्रक्चर्स होते हैं, ये स्मॉल स्ट्रक्चर्स होते हैं, इनको हम कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Cortical granules. जैसे ही स्पर्म का हेड पोर्शन इसके प्लाज्मा मेम्ब्रेन से फ्यूज करने पर इसके अंदर आता है, वैसे ही क्या होता है कि कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स जो होते हैं ये एक्टिवेट हो जाते हैं, और कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स के एक्टिवेट होने पर एक्चुअल में इस प्रोसेस को हम, ये जो रिएक्शन चल रही है कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स के एक्टिवेट होने की, इसको हम कॉर्टिकल रिएक्शन बोलते हैं। और कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स से कुछ एंजाइम रिलीज होते हैं, वो एंजाइम्स रिलीज होकर के, मतलब कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स से एंजाइम रिलीज होकर के वो इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन और इस जोना पेलुसिडा के बीच वाले रीजन में आ जाते हैं। और ये सारे के सारे उन एंजाइम्स की वजह से, कॉर्टिकल एंजाइम्स की वजह से जोना पेलुसिडा कैसी हो जाती है, बहुत हार्ड हो जाती है। जोना पेलुसिडा कैसी हो जाती है, हार्ड हो जाती है। इतनी हार्ड हो जाती है कि अब इसके बाद कोई भी स्पर्म इसके अंदर एंटर नहीं कर सकता। मतलब कॉर्टिकल रिएक्शन क्या करती है, सिंपल वे में आप कह सकते हो cortical reaction prevents polyspermy. Clear है ना? यानी कि एक से ज्यादा स्पर्म की एंट्री ना हो, इसकी वजह से होती है cortical reaction. Done. Third point पे आते हैं, स्पर्म एंट्री। एक्चुअल में कॉर्टिकल रिएक्शन जस्ट जैसे ही स्पर्म का हेड इसके टच में आता है वैसे ही ये रिएक्शन होती है, ठीक है ना। इसके बाद प्रॉपर हेड पोर्शन पूरा अंदर आ जाता है। क्लियर है ना। एक चीज और हमने आपको बताई थी, जिस टाइम पर कैपेसिटेशन होता है, कैपेसिटेशन वो टाइम जब स्पर्म एजैकुलेट होने के बाद वेजाइनल ट्रैक में पाँच से छह घंटे एक्टिवेशन की सिचुएशन में होता है। हमने बताया था इसके एक्रोसोम के ऊपर कुछ कंटेंट डिपॉजिट होता है, वो हट जाता है और इसके ऊपर जो साइट्स होती हैं वो एक्टिव हो जाती हैं। क्लियर है ना। तो वो साइट एक टाइप से क्या होती हैं, इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर एक रिसेप्शन कोन डेवलप होती है। वो रिसेप्शन कोन या वो fertilization कोन इसके ऊपर जो साइट्स होती हैं उनके साथ फ्यूज होती है एंट्री के टाइम पर, ठीक है ना। तो स्पर्म एंट्री में ये एक मेन पॉइंट होता है किसका, कोन ऑफ रिसेप्शन का, कोन ऑफ रिसेप्शन, या फिर इसे हम fertilization कोन के नाम से भी जानते हैं। क्लियर है? तो स्पर्म एंट्री में स्पर्म का केवल हेड पोर्शन जाएगा, मिडिल पीस और टेल बाहर रह जाएगी। क्लियर है ना? इसके बाद आता है फोर्थ पॉइंट। फोर्थ पॉइंट एक चीज और हम डिस्कस करना चाहते थे यहां पर, हमने आपको बताया था ये जो ओवम है, ये ओवम यानी कि ओव्यूलेशन के टाइम पर जो निकलता है वो ओवम नहीं होता है, it is actually secondary oocyte. और जैसे ही स्पर्म इसके अंदर एंट्री करता है तो वैसे ही जो सेकेंडरी ऊसाइट होती है ये सेकेंडरी ऊसाइट किसमें कन्वर्ट होती है? ओवम में कन्वर्ट होती है। क्लियर है ना? जब आपको हमने गैमेटोजेनेसिस बत-, जिसमें गैमेटोजेनेसिस मतलब ऊजेनेसिस बताया है, जब उस ऊजेनेसिस के प्रोसेस में हमने इस चीज़ को ना बहुत प्रॉपर वे में समझाया हुआ है। फोर्थ पॉइंट आता है कैरियोगैमी। कैरियोगैमी या फिर एम्फीमिक्सिस। अब ये कैरियोगैमी या फिर एम्फीमिक्सिस क्या है? Karyon means nucleus, gamous means marriage, यानी कि दोनों न्यूक्लियस का फ्यूजन। ये मेल प्रोन्यूक्लियस, सॉरी ये फीमेल प्रोन्यूक्लियस, ये मेल प्रोन्यूक्लियस है मेल न्यूक्लियस, दोनों का फ्यूजन हो जाएगा। फ्यूजन होकर के एक डिप्लॉइड न्यूक्लियस बनेगा जिसे हम क्या बोलेंगे? zygote बोलेंगे। Amphi means both, mixis means mixing, तो ये भी इन्हीं दोनों के लिए यूज किया गया है। तो दोनों न्यूक्लियस के फ्यूजन के प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे? fertilization. प्रॉपरली तो इसी को fertilization बोलते हैं, लेकिन अपने आप में एक लंबा प्रोसेस हो जाता है fertilization का। दोनों के फ्यूजन से एक डिप्लॉइड स्ट्रक्चर डेवलप होगा जिसे हम अब क्या बोलेंगे? zygote बोलेंगे। क्लियर है ना? फिफ्थ आता है पॉइंट इसमें activation of egg. Activation of egg मतलब क्या है? एक चीज और समझने वाली है। देखो ये एग था, इस ये एग अपने आप zygote में क्यों नहीं बदला? इस एग ने अपने आप आगे के डिवीजन्स क्यों स्टार्ट नहीं किए? इसने क्लीवेज नहीं क्यों नहीं किया? ये ब्लास्टुला में कन्वर्ट क्यों नहीं हुआ? या ये गैस्ट्रुला में कन्वर्ट क्यों नहीं हुआ? आगे की स्टेप्स होती क्यों नहीं है? क्योंकि एक तरीके से एक रेस्टिंग फेज में रहता है, और जब स्पर्म इसके अंदर जाता है तो इसका एक्टिवेशन हो जाता है एक टाइप से। एक्टिवेशन मींस इसकी मेटाबॉलिज्म फास्ट हो जाती है, इसका रेस्पिरेशन रेट फास्ट हो जाता है, इसमें प्रोटीन सिंथेसिस का रेट बढ़ जाता है, और इन सारी चीजों के बढ़ने पर ये इसमें एक स्टिमुलेशन जैसा होता है, जिसकी वजह से आगे zygote, zygote तो बन ही गया, zygote बनने पर ये सारे प्रोसेस स्टिमुलेशन होते हैं और zygote में डिवीजन स्टार्ट होते हैं और फर्दर डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है। तो इन शॉर्ट स्टेप्स में हम physical and chemical events of fertilization देख सकते हैं। एक पॉइंट समझना और बहुत जरूरी है, स्पर्म में नेक रीजन में एक सेंट्रियोल होता है जिसे हम प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल बोलते हैं। किस रीजन में? नेक रीजन में होता है, जिसे हम प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल, प्रॉक्सिमल पढ़ाया है हमने पहले भी सेंट्रियोल। तो एक चीज और बता दें, ये सेंट्रियोल ही ओवम के अंदर एंट्री करता है और आगे के प्रोसेस में डिवीजन में हेल्प करता है। क्लियर है ना? ओवम के पास अपना सेंट्रियोल नहीं होता है। This ovum do not have his own centriole. आपको बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और याद रखना है। जो प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल है वही इसके अंदर स्पर्म का सेंट्रियोल आता है और इसी में डिवीजन होके प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल से दो सेंट्रियोल बनते हैं इसमें, और वही दोनों सेंट्रियोल आगे फर्दर डिवीजन्स में हेल्प करते हैं। zygote बनने के बाद जो डेवलपमेंटल डिवीजन्स होते हैं वो उसी सेंट्रियोल की वजह से हो पाते हैं आगे। एक चीज़ और देख लेते हैं fertilization की इंपॉर्टेंस क्या। सबसे पहले तो एक चीज़ ये है कि fertilization की वजह से क्या होता है, डिप्लॉइड नेचर रिस्टोर होता है।
फर्दर डिप्लॉयड नेचर, मतलब गैमेट हैप्लॉयड होता है लेकिन गैमेट के फ्यूजन से डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म बनता है। और इसके बाद हम इसमें कह सकते हैं फर्दर डिविजन्स स्टार्ट होते हैं, जिन डिविजन्स को हम क्लीवेज बोलते हैं, ठीक है ना। सेक्स डिटर्मिनेशन होता है, ऑर्गेनिज्म मेल है या फीमेल है वो क्रोमोसोम्स की वजह से होता है, ठीक है ना। तो ये मेन चेंजेस होते हैं, बाद में की फर्दर प्रोसेस को आप समझ गए होंगे। धन्यवाद।